नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Ranchi पहुंची वंदे भारत ट्रेन, स्टेशन पर हुआ स्वागत। Jharkhand और बिहार के बीच प्रस्तावित semi high speed train Vande Bharat का आज ट्रायल रन किया गया। पटना जंक्शन से चलकर Ranchi पहुंची Vande Bharat एक्सप्रेस को देखने स्टेशन में भीड़ उमड़ पड़ी। बता दें, सोमवार की सुबह करीब छह बजकर पचपन मिनट पर पटना स्टेशन से चली वंदे भारत ट्रेन को दोपहर के बारह बजकर तीस मिनट तक Ranchi स्टेशन पहुंचना था, लेकिन 160 किलोमीटर तक अधिकतम स्पीड वाली यह अत्याधुनिक ट्रेन निर्धारित समय से 20 मिनट पहले ही पहुंची। ट्रेन में ट्रायल के दौरान चालक दल के सदस्यों सहित दानापुर रेल डिवीजन के टेक्निकल स्टाफ भी सवार थे। बता दें, Ranchi पटना वंदे भारत ट्रेन का तीन ट्रायल रन होना है। आज पहला ट्रायल हुआ। ट्रायल के लिए पूर्व मध्य रेलवे ने पहले 11 जून की तारीख निर्धारित की थी, लेकिन बाद में इसे 12 जून किया गया। बता दें कि अभी ट्रेन के आधिकारिक परिचालन के तारीखों की पुष्टि नहीं की गई है। उम्मीद जाहिर की जा रही है कि इस महीने के आखिरी में नियमित परिचालन शुरू हो जाएगा, लेकिन फिलहाल यह कयास ही है। पटना से Ranchi के बीच ट्रेन के छह ठहराव हैं। Jharkhand में बिपारजय तूफान का असर, 15 जून से गर्मी से राहत। अरब सागर में चक्रवातीय तूफान बिपारजय का Jharkhand पर भी आंशिक असर पड़ने के आसार हैं। इसके प्रभाव के चलते देश के पश्चिमी दिशा से आने वाले हल्के बादल भी छा सकते हैं, जिससे मौसम में भी बदलाव आने की संभावना है। हालांकि Jharkhand में मानसून के प्रवेश करने वाले मार्ग पर इस तूफान का कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। पूर्वानुमान है कि मानसून सत्रह के बाद कभी भी प्रवेश कर सकता है। वहीं दूसरी ओर बंगाल की खाड़ी के दक्षिणी पूर्वी भाग, बांग्लादेश और म्यांमार तट पर बना गहरा निम्न दबाव क्षेत्र कमजोर पड़ रहा है। वहीं Jharkhand और आसपास के क्षेत्रों पर इसके प्रभाव से हल्के बादल छाए हुए हैं। Jharkhand हाई कोर्ट के नए परिसर में सोमवार से शुरू हुआ कार्य। नवनिर्मित Jharkhand हाई कोर्ट भवन में आज यानी 12 जून से अदालती कामकाज शुरू हो गया है। वृक्षारोपण के बाद पहले दिन न्यायालय परिसर में इसे लेकर कौतूहल बना रहा। अधिवक्ताओं के बैठने से लेकर याचिकाकर्ता के प्रवेश को लेकर पूरी एहतियातन बरती जा रही है। गेट नंबर एक से प्रवेश करने से पहले पुलिस जांच और हाई कोर्ट के द्वारा जारी पास की छानबीन के बाद ही इस परिसर में प्रवेश की अनुमति दी जा रही है। बता दें, अत्याधुनिक सुविधाओं से लैस Jharkhand उच्च न्यायालय के इस नवनिर्मित भवन परिसर में अदालती कामकाज के पहले दिन मुख्य न्यायाधीश की अदालत में शिक्षा न्यायाधिकरण से जुड़े मामले में पहली सुनवाई दोपहर दो बजे से हुई है।
पूर्व डीसी छवि रंजन समेत 10 के खिलाफ ईडी ने दायर की पीसी। सेना के कब्जे वाली जमीन समेत Ranchi के अन्य भूखंडों की फर्जी दस्तावेजों के सहारे खरीद बिक्री से जुड़े लैंड स्कैम के आरोपियों के खिलाफ ईडी ने प्रोसिक्यूशन कंप्लेन पीसी दाखिल कर दिया है। ईडी ने पीएमएलए की विशेष न्यायालय में 10 अभियुक्तों के खिलाफ प्रोसिक्यूशन कंप्लेन दाखिल किया है। ईडी के अधिकारी सोमवार को दो बंडल दस्तावेज लेकर कोर्ट पहुंचे। पीसी दाखिल होने के बाद कोर्ट अब इस पर संज्ञान ले सकता है। तेरहवीं जूनियर पुरुष हॉकी चैंपियनशिप में Jharkhand ने गोवा को 18-0 से दी मात। तेरहवीं हॉकी इंडिया जूनियर पुरुष हॉकी चैंपियनशिप का आयोजन सोमवार 12 जून से उड़ीसा के राउरकेला में शुरू हो गया। चैंपियनशिप के पहले दिन Jharkhand और गोवा के बीच मुकाबला हुआ। बता दें, Jharkhand ने अपने पहले ही मैच में गोवा को 18-0 से पराजित कर दिया है। Jharkhand टीम से दीपक सोरेंग ने चार गोल, आतिश डोडराय और जोसेफ टोपनो तीन तीन गोल, सेठ टोपनो और सुखनाथ गुड़िया ने दो दो गोल और सिमोन बोदरा, नवीन क्रिकेटा, अभिषेक तिग्गा और जय मसीह तुड्डी ने एक एक गोल किए हैं। इस मैच में Jharkhand टीम के जोसेफ टोपनो को प्लेयर ऑफ द मैच चुना गया है। Patna Ranchi Vande Bharat trial run में बीजेपी सांसद ने किया सफर। पटना से Ranchi के बीच देश की पहली semi high speed train Vande Bharat का ट्रायल रन आज किया गया। ट्रायल रन में एक घटना से विवाद हो गया। दरअसल हजारीबाग से भारतीय जनता पार्टी के सांसद और पूर्व केंद्रीय मंत्री जयंत सिन्हा के ट्रायल के दौरान वंदे भारत में सफर करने से विवाद पैदा हुआ है। बता दें, सांसद जयंत सिन्हा ने हजारीबाग से बड़कागांव स्टेशन तक वंदे भारत में सफर किया। इसका वीडियो भी सामने आया है। गौरतलब है कि पटना से सुबह छः बजकर पचपन मिनट में चली इस ट्रेन को दोपहर एक बजकर तीस मिनट तक Ranchi पहुंचना था। हालांकि वंदे भारत निर्धारित समय से 20 मिनट पहले ही पहुंच गई। ट्रायल अच्छी तरह से पूरा हुआ, लेकिन बीजेपी सांसद के इसमें सफर करने पर विवाद हो गया है। Ranchi रिम्स में ब्रेन और स्पाइन सर्जरी मुफ्त। Ranchi के न्यूरो सर्जरी विभाग में ब्रेन और स्पाइन की सर्जरी मुफ्त में होती है, जिसका निजी अस्पताल में अढ़ाई से तीन लाख रुपए तक खर्च आता है। बता दें, हेड इंजरी की सर्जरी का खर्च भी निजी अस्पताल में दुर्घटना की जटिलता के हिसाब से एक से दो लाख रुपए तक है। ब्रेन ट्यूमर की सर्जरी निजी अस्पताल में दो से अढ़ाई लाख रुपए, वहीं स्पाइन इंजरी में दो लाख पचास हज़ार से लेकर तीन लाख और बीपी स्टंट में अस्सी से नब्बे हज़ार रुपये खर्च आता है। ये सभी सर्जरी रिम्स में मुफ्त में की जाती है। इधर रिम्स में ब्रेन और स्पाइन की सर्जरी होने पर आयुष्मान योजना के मरीजों को इम्प्लांट का खर्च नहीं देना पड़ता है, यानी आयुष्मान योजना के मरीजों को सर्जरी में एक रुपये भी खर्च नहीं करना पड़ता है।
सीसीएल के लाल लाडली योजना के तहत फ्री में करे इंजीनियरिंग। लाल लाडली योजना के लिए सीसीएल ने 18 जून से ऑनलाइन आवेदन की मांग की है। इस स्कीम के तहत कंपनी विद्यार्थियों को निःशुल्क इंजीनियरिंग की तैयारी कराता है। बता दें, दसवीं में मार्क्स के आधार पर चयनित बच्चों का सीसीएल के गांधीनगर स्कूल में दाखिला कराया जाता है। जिन स्टूडेंट को शॉर्टलिस्ट किया जाता है उन्हें बाद में दस्तावेज जांच के लिए बुलाया जाता है। कोचिंग की तैयारी आईआईटीएन अधिकारियों द्वारा कराई जाती है। चयनित स्टूडेंट को हॉस्टल में रखकर पढ़ाई जाती है। वहीं जहां बच्चों की फ्री स्कूलिंग, मेडिकल समेत कई सुविधाएं दी जाती है। इसके अलावा बच्चों को खेल कूद में भी आगे बढ़ाया जाता है। बता दें, दसवीं पास बच्चे इस परीक्षा में शामिल हो सकते हैं। चालीस रिक्त सीटों में से बीस लड़कों के लिए और बीस लड़कियों के लिए आरक्षित होता है। तेरह जून को इकतीस एक्सप्रेस ट्रेन रहेंगी रद्द। ट्रैक मरम्मत और मेगा ब्लॉक के कारण तेरह जून को दक्षिण पूर्व रेलवे की इकतीस एक्सप्रेस ट्रेन रद्द रहेंगी। दक्षिण पूर्व रेलवे ने इस संबंध में बुलेटिन जारी किया है। इसके मुताबिक खड़गपुर रेल मंडल के खड़गपुर भद्रक रेलखंड के बहनागा बाजार स्टेशन पर बड़े स्तर पर ट्रैक मरम्मत का काम हो रहा है। इसे लेकर मंगलवार को भी इकतीस एक्सप्रेस ट्रेन रद्द रहेंगी। इसके अलावा खड़गपुर रेल मंडल में अधूरे पड़े कई विकास कार्य हो रहे हैं। इस कारण हावड़ा मुंबई रूट की ट्रेन दो घंटे विलंब से चल रही है। जेएसएससी ने टीजीटी परीक्षा में सफल अभ्यर्थियों को बुलाया कार्यालय। जेएसएससी ने टीजीटी परीक्षा में सफल अभ्यर्थियों के लिए एक नोटिफिकेशन जारी किया है। इसके तहत गणित और भौतिकी विषय से परीक्षा में सफल उम्मीदवारों को दस्तावेज सत्यापन के लिए आयोग के कार्यालय में उपस्थित होने को कहा है, जिसके लिए उन्हें पंद्रह जून को दोपहर तीन बजे अपने मूल दस्तावेज के साथ हाजिर होना होगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का काम शाम पाँच बजे तक होगा। इस अवधि के दौरान कोई अगर अनुपस्थित रहता है तो आयोग उन्हें दो अवसर और देगा। अभ्यर्थियों को आयोग द्वारा जारी आवेदन को भरकर अपने मूल दस्तावेज की मूल प्रति, छाया प्रति और दो रंगीन पासपोर्ट साइज फोटो के साथ आयोग के कार्यालय में उपस्थित होना होगा। इस दौरान जरूरी प्रमाण पत्र को प्रस्तुत नहीं करने वाले उम्मीदवारों को कोई अतिरिक्त समय नहीं दी जाएगी। नवजात के शव को कचरे में जलाने वाली नर्सों और दाई को सलाखों के पीछे भेजा। Jharkhand के गढ़वा जिला अंतर्गत मझीगांव रेफरल अस्पताल में नवजात के शव को कचरे के ढेर में जलाने की आरोपी दो नर्सों और दाई को सोमवार को जेल भेज दिया गया। रेफरल अस्पताल के प्रभारी चिकित्सा प्रभारी डॉक्टर गोविंद सेठ के आवेदन पर A grade nurse Nirmala Kumari, ANM Manju Kumari और दाई दौलतिया देवी के खिलाफ नामजद केस दर्ज किया गया था। बता दें कि पलामू की बाईस वर्षीय मधु देवी ने 10 जून को मृत बच्चे को जन्म दिया था। आरोप है कि जब परिजन नवजात के दाह संस्कार के लिए सामान लाने बाजार गए, तभी पीछे से नर्सों और दाई ने शव को अस्पताल परिसर में ही जलाने वाले कचरे के ढेर में फेंक दिया। परिजनों ने हंगामा करते हुए कार्रवाई की मांग की थी।
आरपीएफ को मिला साढ़े तीन लाख, यात्री को लौटाया। ऑपरेशन अमानत के तहत हटिया रेलवे स्टेशन पर आरपीएफ की टीम को पैसे से भरा एक बैग लवारिस हालात में मिला, जिसकी जांच करने पर तीन लाख बावन हजार कैश, कलाई घड़ी, दस्तावेज आदि थे, जिसकी कुल मूल्य करीब तीन लाख अंठावन हजार रुपये थी। उसे उसके सही मालिक के हवाले कर दिया गया है। इस पहल के बाद आरपीएफ की ईमानदारी व कार्यप्रणाली को लेकर सराहना की जा रही है। टीम में जिन्हें बैग मिला उनमें ASI SK Jaiswal, LC Soma Haldar, LG Kajli Biswas शामिल हैं। वहीं आरपीएफ ने बताया है कि रविवार को करीब दिन के दो बजे डीएससीएनएल Ranchi के माध्यम से ट्रेन संख्या सत्रह तीन सौ इक्कीस एक्सप्रेस के एक यात्री का बैग छूटा हुआ था। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.